Hello friends, welcome to my YouTube channel Myvillage Myacademy. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा दस के जीव विज्ञान के विषय में, जो विज्ञान का ही भाग है। यह हम राजीव का अनसॉल्व्ड पेपर है और इस अनसॉल्व्ड पेपर में हम डिस्कस करेंगे सेट नंबर वन दो हज़ार इक्कीस आठ सौ चौबीस एच एक्स। किसी भी पेपर में अच्छा नंबर प्राप्त करने के लिए हम उस पेपर के पिछले से चार से पाँच साल के पेपरों का गहन अध्ययन करता है। अगर आप कक्षा दस के विज्ञान पेपर में सत्तर में से सत्तर अंक लाना चाहते हैं तो चार से पाँच साल के पिछले साल के पेपरों का अध्ययन करना चाहिए। आइए हम डिस्कस करते हैं सेट नंबर वन दो हज़ार इक्कीस के पहला आपका सेट है विज्ञान में जीव विज्ञान का ही है और खंड ग में, क्योंकि आपको मालूम है कि विज्ञान में तीन खंड आते हैं और इस बार जो पेपर का पैटर्न है वो बदल गया। अब बहुविकल्पी संख्या जो आएगी बीस आएगी, लगभग लगभग बायोलॉजी से सात से आठ रहेंगे और बाकी सभी भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान से होंगे। तो हम जीव विज्ञान का पार्ट डिस्कस करेंगे। पहला आपका प्रश्न है, जल में घुलनशील विटामिन है, और ऑप्शन आपके ये हैं। तो इनमें से कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? Vitamin D, vitamin C, vitamin A और विटामिन के। तो इनमें से कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? तो जल में पूछा गया है, तो ये आपको डिटेल से बताया गया था। बी और सी, बी और सी जो विटामिन होते हैं जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। तो बी और सी ऑप्शन कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सेकंड सही होगा। और कभी-कभी वसा में घुलनशील विटामिन, तो इन दोनों को छोड़कर सभी डी, ए, के, ये सभी वसा में घुलनशील विटामिन, तो आपका ऑप्शन करेक्ट है सेकंड ऑप्शन। दूसरा आपका प्रश्न है, बोमेन संपुट किसका भाग है? संपुट किसका भाग है? तो आपका ऑप्शन ये रहा, इनमें से कौन सा भाग सही है? उदर का, अग्नाशय का, यकृत का या वृक्क का? तो बोमेन कैप्सूल आपको पढ़ाया गया था। ये बोमेन कैप्सूल जो होता है ये आपका सही ऑप्शन है वृक्क का, यानी किडनी का है। एक डायग्राम से समझते हैं, जैसा आप ये डायग्राम देख रहे होंगे, ये किडनी, किडनी में ही पाया जाता है, क्योंकि नेफ्रॉन, ये जो आपका डायग्राम है नेफ्रॉन का है और किडनी का क्या है, इकाई है। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे, ये जो डायग्राम यहाँ पर बना है बोमेन कैप्सूल, तो यहाँ पर लिखा हुआ है बोमेन संपुट लिखा हुआ है। तो यही जो हिस्सा दिख रहा है जिसको ग्लोमेरुलस सॉरी जिसको बोमेन कैप्सूल बोलते हैं, वही आपका यानी बोमेन कैप्सूल या बोमेन संपुट इसको हिंदी में बोलते हैं, जो वृक्क का भाग है किडनी का। अगला प्रश्न है आपका, आवृत बीजी पौधे में नर जनन अंग होते हैं। यह प्रश्न कई बार पूछा गया और बार बार घुमाकर पूछा गया, परागण से रिलेटेड है और आपको फ्लावर में पढ़ा होगा। फ्लावर में चार पार्ट बताए गए थे, दो सहायक और दो आपके आवश्यक भाग होते हैं। ऑप्शन आपके हैं जायांग, बीजांड, पुमंग और पराग नलिका। पूछा जा रहा प्रश्न में आवृत बीजी पौधे में नर जनन अंग पूछा है, तो नर जनन अंग कौन सा होगा? पुमंगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन सही होगा, जिसको इंग्लिश में एंड्रोसियम बोलते हैं, हिंदी में पुमंग या पुंकेसर दिया होगा। बाकी सभी ये आपका बीजांड यानी ये निषेचन के बाद की क्रिया होती है। एक डायग्राम से आपको समझेंगे कि यहाँ पर ये दो, ये ग्रीन वाला कैलिक्स कोरोला और ये दोनों सहायक पार्ट होते हैं, और जो बीच वाले दो पार्ट देख रहे हैं जिसको बोलते हैं जायांग और पुमंग, तो ये आपके जो होते हैं आवश्यक पार्ट होते हैं। ऊपर वाला जो होता है ये फीमेल पार्ट होता है और नीचे वाला नर जनन अंग होते हैं। तो इस प्रश्न के अनुसार दूसरा ऑप्शन सही है, पुमंग। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से डार्विन के प्राकृतिक वाद, यहाँ पर प्रश्न पूछा गया वर्णवाद का सिद्धांत नहीं है, तो ये आपका प्रश्न इम्पोर्टेंट है और यहाँ पर ध्यान रखिएगा पूछा गया नहीं है, यानी निम्नलिखित में से, तो आपके ऑप्शन है चार, कौन कौन से? जीवन संघर्ष, युगतम की उत्तर जीविता, अंगों का उपयोग और अनुपयोग दिया है और नई जातियों की उत्पत्ति। इसमें पूछा गया डार्विन के प्रकृति वर्ण का सिद्धांत नहीं है, तो नहीं में यहाँ पर आपका चारों में से अगर देखेंगे बताइए कौन सा ऑप्शन होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका तीसरा होगा, अंगों का उपयोग और अनुपयोग, ये लैमार्कवाद का सिद्धांत है। तो हम डार्विन के प्रकृतिवाद के सिद्धांत को समझेंगे। तो यहाँ पर क्या है, तो डार्विन, डार्विन यानी इनको चार्ल्स डार्विन भी कहा जाता है। इन्होंने पुस्तक लिखी थी, इस पुस्तक का नाम है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। याद रखिएगा, बार बार पूछा जाता है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी पुस्तक है, तो डार्विन की है। इनमें इन्होंने बताया था कि जीव जातियों की उत्पत्ति का सिद्धांत प्रस्तुत किया था इसी बुक में। इन्होंने क्या पैमाना दिया था, इन्होंने कुछ बिंदु रखा था। जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति की क्षमता पाई जाती है, समष्टि में स्थायित्व होती है, उत्तरजीविता हेतु संघर्ष यानी अंतःजातीय, अंतर्जातीय और पर्यावरणीय, ये आपस में क्या करते हैं, संघर्ष करते हैं। इनमें विभिन्नताएं पाई जाती है, योग्यतम की उत्तरजीविता होती है और नई जातियों की उत्पत्ति होती है। तो ये छः पॉइंट में इन्होंने विभक्त किया था जीवों का। तो इसमें से देखेंगे ये भी आपका पॉइंट मिल रहा है, यानी जीवन में संघर्ष। तो आप देखेंगे जीवन में संघर्ष, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, यही आपका यहाँ से उठाया गया है। और तीसरा नई जातियों की उत्पत्ति, ये लास्ट पॉइंट आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर डार्विन का ये आपका क्लियर होता है। आगे थोड़ा सा अगला प्रश्न है, समयुग्मजी और विषम युग्मजी में अंतर बताइए। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट और बार बार पूछा जाता है। ये मेंडल से है, मेंडल जब पढ़ाया गया था, मेंडल के सिद्धांत, तो उस समय आपको बताया गया था। तो समयुग्म युग्मजी क्या होता है, जिसे होमोजाइगस कहते हैं, यानी किसी गुण के लिए एक जीव के दोनों एलील, एलील का मतलब होता है जीन्स, एक समान की स्थिति में हो तो सयुग्मी कहते हैं। यह प्रायः शुद्ध होते हैं, जैसे कैपिटल टी और स्मॉल टी, यानी ये जो होता है ये लंबे पौधों को प्रेजेंट करता है और ये जो बौने पौधे को प्रेजेंट करता है। और ये दोनों जो एलील होते हैं एक समान की स्थिति को क्या करते हैं, प्रेजेंट करते हैं। दूसरा है विषम युग्मजी। तो विषम युग्मजी में क्या है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हेट्रोजाइगस। किसी गुण के लिए एक जीव के दोनों एलील असमान होने की स्थिति को क्या बोलते हैं, विषम युग्मजी बोलते हैं या हेट्रोजाइगस। यह प्रायः संकर होते हैं। प्रायः सभी संकर नस्ल के जीव क्या होते हैं, विषम युग्मजी होते हैं। और इनके जीनोटाइप जो होते हैं, एक कैपिटल टी होगा, एक स्मॉल टी होगा। यही आपका इसका उदाहरण होगा जीनोटाइप। अगला प्रश्न है, नर तथा मादा मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या और प्रकार बताइए। बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया, मोस्ट इम्पॉर्टेंट लगा लीजिएगा। भविष्य में जो तेईस में 2023 में पेपर आएगा, यहाँ से प्रश्न आपको अवश्य पूछा जाएगा। यानी मनुष्य के अगर देखा जाए तो पूरा शरीर कायिक और जनन कोशिकाएं, दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है। दोनों में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, 46 होती है। 22 जोड़े नर तथा मादा दोनों में समान होते हैं, जिन्हें ऑटोसोम कहते हैं। और तेईसवें जोड़े के गुणसूत्र जो होते हैं असमान होते हैं, जिसे हेट्रोसोम्स कहते हैं या एलेलोसोम्स कहते हैं। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा गया, हेट्रोसोम्स और एलेलोसोम्स ये दोनों पूछा गया है। तो ये तेईसवें जोड़े के होते हैं जो असमान होते हैं, पुरुषों में होते हैं, और महिलाओं में जो होते हैं ये समान होते हैं, क्योंकि महिलाओं के में जो पाए जाते हैं तो उनको एक्स एक्स और पुरुषों में एक्स और वाई के द्वारा इंडिकेट करते हैं।
स्त्री के तेईसवें जोड़े के गुणसूत्र द्वारा यानी एक्स एक्स के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है और पुरुष में तेईसवें जोड़े के जो गुणसूत्र होते हैं एक लंबा जबकि दूसरा काफ़ी छोटा होता है और इसे एक्स वाई के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। ये आपका इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पर थोड़ा सा और जानेंगे कि जो आपका जो नर और मादा यानी लास्ट वाले क्रोमोसोम कैसे भाग लेते हैं और क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है, जिसको बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस बोलती है, क्रिया होती है। और ये गैमेटोजेनेसिस की क्रिया केवल जनन कोशिकाओं में होती है, जिसमें अर्धसूत्री विभाजन के दौरान जो गैमेट्स बनते हैं इनमें क्रोमोसोम की संख्या कितनी हो जाती है, आधी हो जाती है, जिसे अगुणित कहते हैं। इस प्रकार क्रोमोसोम की संख्या बाईस प्लस एक्स होती है किसमें, स्त्री में, जबकि पुरुष में दो प्रकार के शुक्राणु बनते हैं, एक बाईस प्लस एक्स वाला और दूसरा बनेगा बाई बाईस प्लस वाई, यानी बाईस का मतलब हो गया बाईस नंबर ऑफ क्रोमोसोम है और वाई जो लास्ट में, क्योंकि एक्स वाई होते हैं। तो निषेचन के फलस्वरूप ये जब हो जाते हैं तो जायगोट का फॉर्मेशन करते हैं और इसी जायगोट से आगे चलकर इस जायगोट में समसूत्री विभाजन होता है और इससे चलकर जायगोट किसमें पहले बाल लाइक स्ट्रक्चर में तब्दील, जैसे मारूला, उसके ब्लास्टुला, गैस्ट्रूला, गैस्ट्रूला से भ्रूण का निर्माण होता है और इसी भ्रूण से आगे चलकर एक शिशु का निर्माण होता है। तो यहाँ आपको मैं उम्मीद करता हूँ, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगला प्रश्न है आपका, मेंडल ने मटर के पौधे पर अपने प्रयोग के दौरान सात जोड़ी विपर्यासी लक्षणों को चुना है, इनमें से तने की लंबाई तथा फली का रूप प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षण बताइए। यानी दो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया, तने की लंबाई और फली। तो आपको सात कैरेक्टर पहले हमें जानना होगा, तो एक चित्र के माध्यम से जानते हैं। जब आप देखेंगे तो पौधों में सात लक्षण देखे गए थे, बीज का आकार। एक दूसरा आपका डायग्राम देखिए, पहला आपका दिया गया फली, यह लक्षण है, उसके बाद प्रभावी लक्षण और अप्रभावी लक्षण, और यहाँ पर यही पूछा गया प्रभावी और अप्रभावी लक्षण, और किसका, तने की लंबाई और फली के रूप में। तो यहाँ पर आपका देखेंगे पादप में लंबाई, ये लास्ट वाला तो लंबा यानी प्रभावी जो था लंबा था और अप्रभावी बौना था। दूसरा फली के रूप में, तो फली के रूप में देखें तो फली के आकृति के बारे में, तो प्रभावी जो था फुली हुई और सिकुड़ी हुई थी, यहाँ पर आप डायग्राम से देख सकते हैं। और यहाँ पर आप तने की लंबाई से, तो ये प्रश्न यहीं से आपके दोनों कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। ये सातों यहाँ से आपको दो पूछा गया, लेकिन आपको सभी में ध्यान रखना और याद भी रखना है प्रभावी लक्षण और अप्रभावी लक्षण। अगला प्रश्न है, मनुष्य में किन्हीं दो लिंग सहलंग रोग के व्याख्या कीजिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वैसे बहुत सारे होते हैं लिंग सहलंग रोग होते हैं और ये जो होते हैं लिंग क्रोमोसोम पर पाए जाते हैं और ये पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होते हैं, स्थानांतरित होते हैं। ऐसे रोग को लिंग सहलंग रोग कहते हैं, जैसे आपका हीमोफीलिया हो गया, वर्णांधता हो गया, सिंड्रोम हो गया। आइए इसको एक थोड़ा थ्योरी से समझते हैं। दूसरा है इसी में अथवा में दिया गया ओपेरिन के जीन की उत्पत्ति का जीव रसायन उद्भव परिकल्पना को समझाइए। तो हम दोनों प्रश्नों को डिस्कस करेंगे क्योंकि अथवा में भले दिया है लेकिन हमें डिस्कस दोनों करना है। पहला प्रश्न आपका डिस्कस करेंगे, लिंग सहलंग लक्षण क्या होते हैं, यानी ये लिंग गुणसूत्रों पर जीन जो होते हैं उनका संबंध लैंगिक गुणसूत्रों से होता है, जिनका जंतुओं में यानी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म के लिए जिम्मेदार होते हैं। और ये जीन जो होते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होते हैं, ट्रांसफ़र होते हैं और इसी पर लगे होते हैं, जिसे हम बोलते हैं वंशागत लिंग सहलंग वंशागत कहते हैं, ये अथवा इन इसको लिंग सहलंगता भी कहलाती है। मनुष्यों में लिंग सहलंग रोग जो होते हैं कई प्रकार के होते हैं, जैसे आपका पहला रोग है वर्णांधता और हीमोफीलिया। इससे रिलेटेड आपको हम प्रश्न यहाँ पर छोड़ देते हैं और आप इसको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और कौन-कौन से लिंग सहलंग रोग के नाम आप जानते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। पहला वर्णांधता। वर्णांधता में क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति इसमें रंगों की पहचान नहीं कर पाता, लाल, पीला, नीला, एक विशेष प्रकार के रंगों की, और जैसे लाल और हरे रंग के रंगों की पहचान अगर नहीं कर पा रहा है तो ऐसे व्यक्ति पुलिस और रेलवे में नौकरी नहीं पा सकता है, क्योंकि इनमें जैसे पुलिस में ट्रैफिक पुलिस बन गया तो यहाँ पर भी ट्रैफिक लाइट के रंग जो होते हैं येलो, लाल और हरा होता है, और रेलवे में भी तो यहाँ पे एक्सीडेंट होने की संभावना होती है, तो ऐसे व्यक्तियों को कलर ब्लाइंडनेस भी कहते हैं, यानी वर्णांधता की वजह से ऐसे व्यक्तियों को नौकरी पुलिस और रेलवे में या किसी भी फोर्स में नहीं मिलती है। एक प्रश्न है आपका यहाँ पर, समान स्त्री तथा वर्णांध पुरुष की संतानें में सभी स्त्री सभी पुत्रियाँ वर्णांध लक्षण की वाहक और सभी पुत्र समान होंगे। तो ये आपका ये प्रश्न है, दो हैं, इनको आप दोनों प्रश्नों को सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वाहक स्त्री तथा सामान्य लक्षण वाले पुरुष की संतानें, देखिए यहाँ पर वाहक स्त्री है और यहाँ पर जो है समान स्त्री है, और दोनों को अपोजिट प्रश्न है और इसको आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है। और कुछ ऐसे रोगों के नाम बताने हैं जो लिंग सहलंग रोग हो, इन दोनों को छोड़कर। अगला प्रश्न है आपका हीमोफीलिया।
हीमोफीलिया को सबसे पहले रानी विक्टोरिया में खोजा गया था और पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होता है, ये भी ट्रांसफ़र होता है। और इसमें रक्त का थक्का न जमने की वजह से क्या होता है, पेशेंट की मौत हो जाती है। तो यह एक लिंग सहलंग रोग है जो इस जीन लिंग गुणसूत्र में सहलंग होते हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होता है, ट्रांसफ़र होते हैं। इस रोग में जो होता है, स्त्रियाँ जो होती हैं प्रायः पुत्रों में पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाती रहती हैं, यानी वाहक का काम करती हैं। इस रोग में जो होता है, रोगी को चोट लगने पर रुधिर का थक्का नहीं बनता है और निरंतर बहता रहता है, जिसके वजह से व्यक्ति की, पेशेंट की क्या हो जाती है, मौत हो जाती है। और रक्त का थक्का जमाने वाले जो उत्तरदायी कारक होते हैं उन्हीं का अभाव होता है, इसे को हीमोफीलिया बोलते हैं। यहाँ पर भी आपका एक प्रश्न है कि सामान्य पुरुष की शादी एक हीमोफिलिक वाहक स्त्री से होती है तो संतानों में 50% पुत्र, 50% हीमोफिलिक और 25% पुत्र या 25% वाहक होंगे। ये भी आपका, तो ये आपको बताना है सॉल्व करके कमेंट्स बॉक्स में कि इसमें क्या सही है क्या गलत है और कितनी पुत्रियाँ जो होगी, यानी एक समान पुरुष की शादी किससे हो रही है, एक वाहक स्त्री से हो रही है, तो इसमें कितने परसेंट जो पूर्व इसके बच्चे होंगे सामान्य होंगे और कितने परसेंट जो होंगे वाहक या कैरियर होंगे। इसको सॉल्व करके कमेंट्स बॉक्स में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ओपेरिन के जीवन की उत्पत्ति का रसायन उद्भव परिकल्पना है। इसका दूसरा प्रश्न है यहाँ पर अथवा में जो था, तो इन्होंने आदि यानी प्रारंभिक पृथ्वी पर रासायनिक उद्भव के फलस्वरूप जीवन की उत्पत्ति के संबंध में विस्तृत और सर्वमान्य परिकल्पना रूसी वैज्ञानिक कौन, आपके ए आई ओपेरिन ने 1924 ईस्वी में भौतिकवाद या पदार्थवाद के नाम से प्रस्तुत किया। ओपेरिन ने यह परिकल्पना 1936 ईस्वी में अपनी पुस्तक, ये इम्पोर्टेंट है, द ओरिजिन ऑफ लाइफ में छपी। लुइस पास्चर के ही एक्सपेरिमेंट को ओपेरिन ने समर्थन दिया और कहा कि जीवन की उत्पत्ति जो होती है जीव से ही होती है, मगर प्रथम जीव पर यह सिद्ध नहीं होता। यानी पृथ्वी पर जो प्रारंभिक जीव उत्पन्न हुआ था वो, यानी जीव की उत्पत्ति जीव से होती है ये सिद्ध नहीं होता, क्योंकि पहले अगर किसी जीव का पृथ्वी पर प्रारंभ हुआ होगा तो कोई ना कोई जीव तो होगा, यानी जो पहला जीव जो इस पृथ्वी पर पैदा हुआ था वो रासायनिक पदार्थों के जटिल संयोजन से ही जीवन का विकास हुआ, यह सिद्ध हुआ। और इसको सिद्ध एक और स्टैनले और मिलर ने भी अपने प्रयोग द्वारा सिद्ध किया हुआ है।
अगला प्रश्न है, लैमार्कवाद की व्याख्या कीजिए अथवा निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। यकृत के कार्य वसा में घुलनशील विटामिन, तो दोनों आपके इंपॉर्टेंट है। लैमार्कवाद, इन्होंने जिराफ को उदाहरण दिया था। यकृत मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से, और वसा में घुलनशील विटामिन। तो पहला लैमार्कवाद की व्याख्या कीजिए। तो हम लैमार्कवाद को एक डायग्राम से समझते हैं। इसमें आप देख रहे होंगे, सबसे पहले लैमार्क ने बताया कि जिराफ छोटे गर्दन वाले थे और धरती पर खाने वाली वनस्पतियां जो थी नष्ट हो गई। तो धीरे धीरे इन्होंने जो लंबी ऊंची पेड़ पौधे बचे थे तो उनको खाने के लिए अपने अगले पैर और गर्दन को उचक उचक के खाने लगे और इनके में क्या उपार्जित लक्षणों की वंशागत हुई और ये उपार्जित जो लक्षण थे अगले पीढ़ी में ट्रांसफ़र हो गए और इस प्रकार ये क्या हुए, कंटिन्यू अगली पीढ़ी में ट्रांसफ़र हुआ और इस प्रकार जो थे जिराफ के गर्दन लंबी हो गई। तो इसकी थ्योरी को एक बार फिर से देखते हैं। जो लैमार्क थे फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे और इन्होंने जो दिया था उपार्जित लक्षणों की वंशागति, जिसको इंग्लिश में इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स का सिद्धांत कहते हैं, या इसके दूसरे शब्दों में इसको अंगों के यानी इसे अंगों के उपयोग और अनुपयोग का सिद्धांत भी कहा जाता है। लैमार्क ने जिराफ का उदाहरण देकर बताया कि उनके पूर्वज जो थे छोटी गर्दन वाले थे, ऊंची पत्तियों तक पहुँचे पहुंच बनाने के सतत प्रयास से उनकी गर्दन लंबी हो गई और ये उपार्जित लक्षण जो थे अगली पीढ़ी में क्या हो गए, स्थानांतरित हो गए। लेकिन ये जो सिद्धांत दिए थे लैमार्क ने क्या हुआ, अमान्य थी, क्योंकि उपार्जित जो लक्षण होते हैं वंशागत नहीं होते। लैमार्क ने जो ये अपना उदाहरण दिया था अपनी ही पुस्तक फिलॉसफी जूलॉजी में प्रकाशित हुआ था। फिलॉसफी जूलॉजिक ये इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। इनकी प्रकाशित बुक है और कई बार पूछा गया है कि इनके बुक का नाम क्या है। अगला आपका है यकृत के कार्य अथवा में दिया था, तो यकृत के बहुत सारे कार्य हैं। जो यकृत में क्या होता है आपका एक स्वस्थ जो होता है यकृत पाचन में सुधार में मदद करता है, यानी हम जो भी खाते हैं उसके पाचन में बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं, क्योंकि इससे कई प्रकार के एंजाइम्स हार्मोन स्रावित होते हैं और कई साइकिल भी यकृत में चलते हैं। हम कोई भी टॉक्सिक चीज़ या विषाक्त पदार्थ खा लेते हैं तो यकृत में चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका पाई जाती है, जो क्या करती है, अशुद्धियों को शरीर से बाहर निकालती है। रक्त के थक्का जमने में भी नियंत्रित करता है, क्योंकि विटामिन के की यहाँ पर सिंथेसिस होता है और लगभग तेरह जो फैक्टर होते हैं, अधिकांश जो सिंथेसिस होते हैं रक्त के थप थक्का जमने में जितने फैक्टर होते हैं वो लीवर में ही सिंथेसिस होते हैं। रक्त के विषाणु को हटाता है, हार्मोन्स के संतुलन को भी बनाए रखता है, यूरिन का निर्माण भी यकृत में होता है, पित्त रस का निर्माण भी यकृत में होता है। तो यकृत मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपका। अगला प्रश्न है अग्नाशय द्वारा स्रावित होने वाले विभिन्न विकरों के कार्य समझाइए। मधुमेह बीमारी पर एक टिप्पणी लिखीजिए। अथवा में आपका दिया गया है श्वासोश्वास तथा श्वसन में अंतर बताइए। निश्वसन तथा निःश्वसन प्रक्रिया को विस्तारपूर्वक समझाइए। तो पहले आप अग्नाशय, जिसे मिक्स ग्लैंड कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? यानी अग्नाशय को इंग्लिश में पेनक्रियाज कहा जाता है और इसे मिक्स ग्लैंड भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें अंतःप्रद्वी सॉरी अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों ग्रंथि पाई जाती हैं और इसमें नलिका युक्त और नलिका विहीन दोनों प्रकार की होती हैं। अग्नाशय ग्रंथि नलिका विहीन भाग को लैंगरहैंस का समूह पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है और यहाँ से प्रश्न होता है पेनक्रियाज से कई प्रकार के एंजाइम स्रावित होते हैं। पहला आपका एंजाइम होता है एमाइलोप्सिन या एमाइलेज, जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। दूसरा है लाइपेज, जो आपका वसा का पाचन करता है, वसा को वसा अम्लीय में परिवर्तित कर देता है और इसको रुधिर और लसिका के द्वारा हमारे शरीर में क्या अवशोषित कर दिया जाता है। अगला प्रश्न है ट्रिप्सिन, यह भोजन में पाए जाने वाले प्रोटीन का पाचन करता है, जिसका पाचन हमारे आमाशय में नहीं हो पाता है। पेनक्रिया छोटी आंत में पूरी तरह से क्या करती है, भोजन का पाचन कर देती है। तो पेनक्रियाज को जो बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव एंजाइम भी कहा जाता है, जो हमारे आमाशय में जिन चीज़ों का पाचन नहीं हो पाता, हमारे छोटी आंत में पूर्ण रूप से भोजन का पाचन हो जाता है। मधुमेह रोग यानी मधुमेह रोग डायबिटीज मिलाइटस, यह अग्नाशय के लैंगरहैंस के समूह की कोशिकाएं पाई जाती है, जिसमें बीटा समूह की कोशिकाएं जो होती हैं इंसुलिन नामक हार्मोन्स बनाती हैं और यह हार्मोन्स ग्लूकोज के उपापचय का नियंत्रण करता है और रुधिर में सामान्य स्तर से अधिक ग्लूकोज होने पर इसे ग्लाइकोजन में बदलने की क्रिया क्या कहलाती है, इंसुलिन के प्रभाव से होती है। अगर अग्नाशय ग्रंथि में इंसुलिन कम बनने लगता है तो रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है और मूत्र के साथ ग्लूकोज आने लगता है, इसे मधुमेह का रोग कहते हैं। तो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर इंसुलिन क्या होता है कि ब्लड में बढ़े हुए ग्लूकोज की मात्रा को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है और जब बीटा सेल से इनकी मात्रा बहुत कम, कभी-कभी क्या होता है कि ये बहुत अधिक मात्रा में सिक्रेट होती है तो ब्लड से बहुत जल्दी ग्लूकोज की मात्रा ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये भी इनका ज़्यादा होना भी और बहुत कम होना भी हमारे लिए खतरनाक है। अगला प्रश्न है श्वासोश्वास और श्वसन में अंतर। तो ये दोनों इम्पोर्टेंट है, आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यह एक भौतिक क्रिया है जिसमें ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त की जाती है। यह एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है और ऊर्जा प्राप्त होती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट, इसमें ऊर्जा नहीं निकलती और इसमें ऊर्जा प्राप्त होती है। इस क्रिया में एंजाइमों की आवश्यकता नहीं होती है और इसमें होती है। अगला, इस क्रिया में कोशिका के बाहर होती है और ये जो होते हैं यह क्रिया कोशिकाओं के अंदर होती है। तो I hope आपको दोनों में अंतर समझ में आया होगा। अगला आपका प्रश्न है इसी से रिलेटेड इंस्पायरेशन, यानी इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन। तो एक्स मतलब जो हम छोड़ते हैं और इन मतलब जो हम लेते हैं सांस के द्वारा। तो इसमें जब हम लेते हैं तो हमारे वायु को फेफड़े में भरना निश्वसन कहलाता है। और ये क्या है, इसका केंद्र कहाँ पाया जाता है? हमारे मस्तिष्क में इसका केंद्र पाया जाता है श्वसन का, जिसमें आपका डायाफ्राम जो होता है नीचे की ओर दबकर चपटा हो जाता है यानी, और इसके कारण वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है तथा फेफड़ों में वायुदाब कम हो जाता है। वायुदाब की कमी को पूरा करने के लिए शुद्ध वायु नसिका द्वारा रंध्रों के श्वसन नली से होकर फेफड़े में भर जाता है। और एक्सपायरेशन यानी हम जब शरीर अंध फेफड़ों से यानी ऑक्सीजन हमने लिया इंस्पायरेशन के द्वारा और कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य गैसें हम जो होते हैं एक्सपायरेशन के द्वारा शरीर से बाहर कर देते हैं। मस्तिष्क के मेडुला में श्वसन केंद्र से तंत्रिकीय निर्देश प्राप्त होता है और प्राप्त होती ही पसलियाँ तथा डायाफ्राम अपनी सामान्य स्थिति में आ जाते हैं और वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाता है तथा फेफड़ों पर दबाव बढ़ जाता है, जिससे फेफड़ों की वायु बाहर निकल जाती है। तो I hope आपको इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन समझ में आया होगा इसकी क्रियाविधि। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका कंप्लीट होता है ये सेट आपका 2021 का था, सेट नंबर वन था। तो I hope आपको यहाँ पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। फिर अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।